Pullover का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Pullover का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो इस तरीके का जो स्वेटर होता है जिसे हम ऊपर से पहनते हैं कपड़ों की, या कपड़ों के ऊपर से पहनने का कोई कपड़ा इस तरीके का होता है तो उसको हम Pullover कहते हैं। इसके अलावा Pullover का मतलब किसी चीज़ को किनारे कर लेना या किसी चीज़ को खींच कर एक तरफ कर लेना भी Pullover कहलाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि गर्म पानी ने मेरे स्वेटर को सिकोड़ दिया तो आप कहेंगे the hot water shrank my pullover, the hot water shrank my pullover. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने एक बुना हुआ स्वेटर पहन रखा था तो आप कहेंगे she was wearing a knitted pullover, she was wearing a knitted pullover. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी मंगेतर ने उसके लिए स्वेटर बुना था तो आप कहेंगे his fiancee knitted him a pullover, his fiancee knitted him a pullover.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।